सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, desi murgi palan भारत में बहुत तेज़ी के साथ फल फूल रहा है। अगर इसे बिज़नेस के तौर पे अपनाया जाए तो इससे अच्छा खासा प्रॉफिट प्राप्त कर सकते हैं आप। अगर देसी मुर्गी की बात करें तो इसमें बीमारी कम लगती है, जिसकी वजह से इसे पालना काफ़ी आसान हो जाता है। अगर इसकी शुरुआत करने की बात करें तो बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जिनको लगता है कि उनके पास इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत ज़्यादा पैसा नहीं है तो उसको जो है पचास चूजा खरीद करके जो है इसकी शुरुआत कर सकते हैं। एक एक चूजे का दाम जो आता है तीस से पैंतीस रुपये आता है ज़्यादा ज़्यादा। तो पैंतीस रुपये भी अगर मैं मान के चलूँ तो पचास चूजे का आपका दाम सत्रह सौ पचास रुपये होता है। यानी सत्रह सौ पचास रुपये आसानी से आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। उसके बाद इसमें पाँच से छः रुपये लगता है वैक्सीनेशन का। अगर उसको भी मैं जोड़ लूँ तो टोटल एक अप्रॉक्स रेशियो में दो हज़ार मान लूँ कि अगर आप पचास चूजा से शुरुआत करना चाहते हैं तो दो हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट आएगा। बाकी इसके लिए आपके पास अगर एक झोपड़ी हो तो उसमें जो है इसकी शुरुआत आराम से कर सकते हैं। झोपड़ी में आप रखेंगे और इसकी देखभाल करेंगे। इसको दो तरह से आप जो है पाल सकते हैं। एक तो मीट के पर्पज से होता है, दूसरा अंडे के पर्पज से। अगर मीट के पर्पज से आप इसे पालते हैं तो तीन से चार महीने बाद इसे आराम से आप बेच सकते हैं। इसमें चालीस परसेंट के आसपास का प्रॉफिट रेशियो आता है अगर आप इसे मीट के पर्पज से रखते हैं तो। और इसका जो रेट आता है करीब थोक रेट 200 के आसपास का थोक रेट पे जाता है पर केजी, और रिटेल में आप तीन सौ रुपये पर केजी के हिसाब से या इससे ज़्यादा में ही इसको आराम से बेच सकते हैं। और अगर इसे अंडे के पर्पज से आप रखते हैं तो 180 दिन के बाद से मुर्गियां जो है अंडे देना शुरू करती हैं। तो लेकिन इसका चूंकि लंबे अवधि तक अंडे देती रहती हैं, इसलिए इसमें प्रॉफिट का मार्जिन मीट से ज़्यादा आता है। मीट में आपका 40 परसेंट तक का आपका जो है प्रॉफिट का मार्जिन आता है। अंडे में देखा जाता है तो एक्सपर्ट के अकॉर्डिंग 50 से 60 परसेंट तक का मार्जिन आ जाता है आपका। तो ये दोनों आप में से जो भी आपको सही लगे उसका प्लान आप कर सकते हैं। ये एक ओवरव्यू था दोस्तों, जिसमें आपने देखा कि desi murgi palan किस तरह से आप वीडियो में देख पा रहे होंगे, किस तरह से मुर्गियां जो है अपने आप जो है दाना चुगती हैं और बाहर भी टहल करके कुछ फीड ले लेती हैं, जिसमें आपका जो है खर्चा बच जाता है। तो इसमें चाहें तो बहुत ही कम कम इन्वेस्टमेंट में, यानी 2000 के आसपास का इन्वेस्टमेंट करके 50 चूजों से जो है इसकी शुरुआत कर सकते हैं और बहुत बड़ी लागत नहीं है। इसकी शुरुआत अगर आप करना चाहें, आपके पास कोई स्पेयर पार्ट है, कोई जगह है ऐसा जहां पे आपको लगता है इसकी शुरुआत कर सकते हैं, तो इसमें चूंकि बहुत ज़्यादा गंध है या बदबू वाली बात भी नहीं होती है, तो इसकी शुरुआत कहीं भी कर सकते हैं आप, रेजिडेंशियल प्लेस के आसपास भी। तो इसमें जो है आपको अच्छा खासा प्रॉफिट हो जाएगा। आज के लिए फिलहाल इतना ही दोस्तों, एक ओवरव्यू था desi murgi palan को लेकर के। आने वाले वीडियो में कुछ नई जानकारी साथ आएंगे, तब तक के लिए thank you so much.